नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल CRACKTECH पर। दोस्तों, इससे पिछली वीडियो में हम MP में जो ट्रेनिंग ऑफिसर की वैकेंसी आने वाली है उसके लिए प्रीवियस ईयर का एग्ज़ाम पेपर सॉल्व कर रहे थे, जो कि फिटर ट्रेड का है। दोस्तों, हम टोटल 75 क्वेश्चन में से 40 क्वेश्चन डिस्कस कर चुके हैं अपनी पिछली वीडियो में। आज हम 35 क्वेश्चन जो हमारे बचे हैं उन्हें डिस्कस करेंगे। तो चलिए दोस्तों, ज़्यादा देर ना करते हुए शुरू करते हैं। तो आज का हमारा पहला क्वेश्चन है दोस्तों, साइन बार के उपयोग द्वारा एंगल के मापने के लिए स्लिप गेजों की ऊंचाई तथा खाली स्थान के मध्य के अनुपात के अनुसार निर्मित कोण है। तो दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं, साइन बार के द्वारा हम किसी भी एंगल को मापते हैं। तो यहाँ पर पूछा गया है कि स्लिप गेजों की ऊंचाई तथा किसके मध्य का जो अनुपात होता है जिसके द्वारा हमारा कोण बनता है वह बताना। तो दोस्तों, स्लिप गेजों की ऊंचाई तथा साइन बार की लंबाई, इन दोनों का जो अनुपात होता है उसी के द्वारा हमारा कोण निर्मित होता है। तो आप ऑप्शन सी देख रहे होंगे, साइन बार की लंबाई, लेंथ ऑफ साइन बार। दोस्तों, साइन बार से क्वेश्चन बनते हैं, आप इसको एकदम क्लियर करके जाइएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा मार्किंग मीडिया सूखने में सर्वाधिक समय लेता है? तो दोस्तों, ये एक नॉर्मल सा क्वेश्चन है जो कि फिटर में जिसने भी एडमिशन लिया ITI में उसके लिए ये ज़रूरी है कि वो इन चीज़ों को ज़रूर जाने, क्योंकि सबसे पहले मार्किंग मीडिया के बारे में ही बताया जाता है। तो दोस्तों, हमारा प्रशियन ब्लू है ऐसा मार्किंग मीडिया जो कि सूखने में सर्वाधिक टाइम लेता है। दोस्तों, इससे सीधा क्वेश्चन यही बनता है, अक्सर एग्जाम में यही पूछा जाता है। सर्वाधिक सूखने वाला जो, जो सर्वाधिक सूखने में समय लेता है वह हमारा प्रशियन ब्लू है। तो आप ऑप्शन बी करेक्ट करेंगे। अगला क्वेश्चन है, बी ब्लॉक का अंतर्विष्ट कोण सदैव होता है। तो दोस्तों, वैसे तो कई बुकों में हमेशा 90 डिग्री लिखा जाता है, लेकिन कुछ जो कि राइटर, मैं नाम नहीं लूँगा यहाँ पर, कुछ राइटर हैं जो कि 120 भी बी ब्लॉक का कोण दे देते हैं किताब में, जो कि बच्चों को भटक जाते हैं बच्चे और कई बार 120 लगा देते हैं। लेकिन दोस्तों, हर स्थिति में बी ब्लॉक का जो कोण होता है वह हमारा 90 डिग्री होता है, याद रखिए। यहाँ पर भी यह पूछा गया है, बी ब्लॉक का अंतर्विष्ट कोण सदैव 90 डिग्री होता है, तो आपका ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा ऑपरेशन केंद्र के मध्य रखे हुए वर्क पीस पर नहीं किया जा सकता? तो दोस्तों, यहाँ पर लेथ मशीन पर कार्य करना है और आपकी कोई जॉब है जिसको आपने केंद्रों के मध्य पकड़ रखा है, तो आप इनमें से कौन सा ऑपरेशन उस जॉब पर नहीं कर सकते? तो आपका पहला ऑप्शन है नर्लिंग, दूसरा है अंडर कटिंग, और तीसरा है थ्रेड कटिंग और चौथे नंबर पे पार्टिंग ऑफ। पार्टिंग ऑफ दोस्तों यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर होगा। पार्टिंग ऑफ का मतलब होता है किसी भी धातु को बीच में से काटना या किसी भी जॉब को बीच में से काटना। अगर हमने पहले ही मध्य यानी केंद्रों के बीच जॉब को पकड़ रखा है, जैसे ही हम उसको काट देंगे एकदम दुर्घटना होने का चांस है, जॉब हमारी टूट के नीचे गिर जाएगी या फिर उछल के हमें लग भी सकती है। तो हम पार्टिंग ऑफ केंद्रों के बीच पकड़कर नहीं करते हैं। तो यहाँ पर हमारा ऑप्शन फोर सही हो जाएगा। और हमारा अगला क्वेश्चन है दोस्तों, वर्नियर बेवल प्रोटेक्टर के एक अंश कितने वर्नियर डिवीजन में विभाजित होता है? तो हमें बताना दोस्तों वर्नियर बेवल प्रोटेक्टर के बारे में कि जो हमारी मेन स्केल की तेईस डिवीज़न होती हैं वह वर्नियर स्केल की बारह डिवीज़नों के बराबर होती हैं। इससे दोस्तों आपको दो main scale division minus one vernier scale division जब आप घटाएंगे तो दोस्तों हमारी जो वैल्यू निकल के आएगी वह आएगी पाँच मिनट। तो वह होती है हमारी वर्नियर बेवल प्रोटेक्टर की शुद्धता। और यहाँ पर हमसे पूछा है कि जो एक अंश होता है उसको कितने वर्नियर डिवीजनों में विभक्त किया जाता है। तो यहाँ पर दोस्तों हमारा आंसर होगा सी करेक्ट, बारह वर्नियर स्केल डिवीजन पे उसको विभक्त किया जाता है यानी डिवाइड किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, लेथ हेड स्टॉक की स्पिंडल नोज पर प्रयुक्त होने वाला टेपर है। तो दोस्तों जो लेथ की स्पिंडल होती है और जो या फिर आप कहें टेल स्टॉक भी होता है, तो इन दोनों पर ही दोस्तों हमारा मोर्स टेपर होता है। याद रखिए लेथ के हेड स्टॉक पर भी और जो हमारी टेल स्टॉक होती है उसके स्पिंडल, यानी दोनों पर ही हमारा मोर्स टेपर होता है। अगला क्वेश्चन है, वेल्डिंग में नॉन डिस्ट्रक्टिव टेस्ट कौन सा है? तो दोस्तों ऐसा टेस्ट बताना है जिसमें हमारी जो वेल्डिंग वाली धातु है वह टूटे नहीं। डिस्ट्रक्टिव का मतलब दोस्तों यहाँ पर वही है कि नॉन डिस्ट्रक्टिव है, जिससे कि हमारा धातु या जॉब जो भी है वेल्ड वाला वह टूटेगा नहीं। तो दोस्तों आप तीन ऊपर के टेस्ट देख रहे होंगे, टेंसाइल टेस्ट, इम्पैक्ट टेस्ट और फटीग टेस्ट। तो इन तीनों ही टेस्ट में दोस्तों हमारी जो धातु है, जॉब है, वह टूटती है। लेकिन दोस्तों आप ऑप्शन डी देख रहे होंगे, रेडियोग्राफिक टेस्ट। तो यह वह टेस्ट है दोस्तों जिसमें हमारी जो जॉब होती है वह टूटती नहीं है। जैसा कि आप नाम से ही समझ रहे होंगे, रेडियोग्राफिक टेस्ट, इसमें दोस्तों कोई भी जॉब को क्षति नहीं पहुंचती है। अगला क्वेश्चन है, high speed steel cutting tool में सामान्य संयोजन का अनुपात अठारह अनुपात चार अनुपात एक है। इस अनुपात में अठारह खाली स्थान को संदर्भित करता है या संदर्भित है। तो दोस्तों इसके लिए एक ट्रिक है टीसीबी।
टीसीबी टंगस्टन, फिर हमारा सी हो गया क्रोमियम और बी हो गया हमारा वेनेडियम। तो हमारा टीसीबी आप अठारह चार एक के नीचे रख दीजिए, अठारह के नीचे आएगा हमारा टी, यानी यहाँ पर हमारा आंसर सही हो जाएगा बी, टंगस्टन। अगर यहाँ पर हमसे चार के बारे में पूछता तो टी सी यानी क्रोमियम, और अगर लास्ट वाले एक के बारे में पूछता तो हमारा टी सी बी यानी वेनेडियम। तो ये दोस्तों ट्रिक है, टी सी बी आप याद रखिए। यहाँ पर हमसे पूछा अठारह के बारे में तो वह करेगा टंगस्टन को संदर्भित। अगला क्वेश्चन है, एक मीटर खाली स्थान के बराबर होता है। तो दोस्तों एक मीटर हमारा होता है हज़ार एम एम के बराबर। तो यहाँ पर हमारा जो आंसर हो जाएगा वह सी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, संगठक के अधिकतम साइज की सीमा और इसके संगत आधार के मध्य अंतर, यानी जो भी हमारी मैक्सिमम लिमिट हैगी साइज की और हमारा जो बेसिक साइज है इसके बीच का अंतर हमारा कहलाता है अपर डेविएशन। दोस्तों अधिकतम साइज की सीमा बोला है तो हमारा हो जाएगा अपर साइज, अपर डेविएशन। अगर हमसे बोला जाता है निचतम साइज यानी निचला साइज और बेसिक साइज के बीच अंतर, तो यह हो जाता हमारा लोअर डेविएशन। अगला क्वेश्चन है, यदि संगठक की बीमा साइज की सीमाओं के भीतर परिष्कृत की जाती है तो वह होगा। तो दोस्तों ये शुद्ध हिंदी है, हर जगह आपको देखने को मिलेगी, चाहे डीएमआरसी हो, इसरो हो या फिर ये एमपी का टीओ हो, कोई भी पेपर हो, इस तरीके की ही हिंदी यूज़ की जाती है। तो मैं आपसे दरख्वास्त करूंगा या यूँ कह लीजिए कि रिक्वेस्ट करूंगा कि आप इंग्लिश को भी ज़रूर देखिएगा पेपर में, क्योंकि हिंदी में समझना कई बार बहुत कठिन हो जाता है। तो अपनी आदत में लाइए कि इंग्लिश से भी आप क्वेश्चन को समझ सकें। तो आप पढ़ते हैं English. If the dimension of a component is finished within the limit of size then it will be N. तो दोस्तों जो भी हमारा जॉब है वह हमारी जो भी हमें साइज़ दी गई थी उसके अंदर बना हुआ है, उसके अंदर फिनिश हुआ हुआ है, तो वह हमारा क्या होगा, एक्सेप्टेबल साइज कहलाएगा। सीधा सा क्वेश्चन है, लेकिन हिंदी इस तरीके की थी जिसमें कि हमको समझने में काफ़ी दिक्कत हो रही थी। तो अगला क्वेश्चन है, निम्न में से क्या दुर्घटना का एक कारण नहीं है? दोस्तों क्वेश्चन को जरूर ध्यान से पढ़िएगा, यहाँ पर पूछा है कारण नहीं है। तो दोस्तों हमारा ऑप्शन आप देख रहे होंगे, पहला जोखिम के बारे में जानकारी ना होना। तो दोस्तों नहीं होगी जानकारी तो हमारी दुर्घटना होगी। फिर है दूसरा उपेक्षा, यानी उपेक्षा मतलब किसी और से ज़्यादा उम्मीद रखना कि वह हमारी काम में मदद करेगा, तो यह भी हमारी एक दुर्घटना का कारण बनती है कि हमारी मशीन वह देख लेगा, हम जाते हैं घुमाते हैं, तो यह भी दुर्घटना का कारण बनती है। अगला ऑप्शन है उपकरणों का अनुचित उपयोग। तो दोस्तों अगर हम जो भी टूल्स हैं हमारे, जो भी मशीन है, उसका उपयोग ढंग से नहीं करेंगे तो जाहिर सी बात है दुर्घटना होगी। और अगला ऑप्शन है दस्तानों का उपयोग। तो दोस्तों दस्तानों का उपयोग करने से कोई दुर्घटना नहीं होती है, तो यही ऑप्शन हमारा करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, एक जिग जिसमें बेस नहीं होता लेकिन ड्रिल किए हुए वाले जॉब पर सेट किया जा सकता है कहलाती है। तो दोस्तों यह होती है हमारी चैनल जिग। चैनल जिग दोस्तों अगर मैं आपको समझाने की कोशिश करूं कि घर में जब हमारी छत वगैरह पड़ती है तो हम उसमें चैनल डालते हैं, आप या फिर बोल लीजिए गार्टर डालते हैं। तो इसी तरीके का एक जिग होता है जिसके नीचे दोस्तों बेस नहीं होता। इसके अंदर क्या है, हमारी जॉब फिट हो जाती है और जो भी हमें ड्रिल क्रियाएं करनी होती है हम ऊपर से कर लेते हैं। इसके ऊपरी वाले हिस्से में दोस्तों हमारे जो भी बुशेज हैं वे लगे हुए होते हैं, लेकिन इसके अंदर बेस प्लेट नहीं होती है। तो ये हो जाएगा हमारा ऑप्शन सी करेक्ट। अगला क्वेश्चन है, फाइल का संकरा तथा पतला भाग जो हैंडल में फिट होता है। दोस्तों फिटर के लिए सबसे आसान क्वेश्चन है। तो यह होता है हमारा दोस्तों टैंग। टैंग होती है जो कि हमारी हैंडल के अंदर फिट होती है, जिसको कि हार्ड नहीं किया जाता है। हार्ड क्यों नहीं किया जाता? क्योंकि हमें हैंडल को इसमें फिट करना होता है तो थोड़ी बहुत जो कहते हैं स्ट्राइक करनी पड़ती है हैमर से या फिर इसको ठोकना पड़ता है। इसी वजह से ये टूटे ना, इसलिए इसको कच्चा रखा जाता है, नरम रखा जाता है। अगला क्वेश्चन है, बेल्ट की सतह घिरनी पर लगातार रगड़ने के कारण बेल्ट घर्षण तथा उत्पन्न ऊष्मा के कारण शुष्क होती है। तो दोस्तों यहाँ पर थोड़े थोड़ा समझते हैं कि हमारी जो बेल्ट है वह घिरनी पर रगड़ खा रही है, घर्षण हो रहा है जिससे गर्मी पैदा हो रही है और हमारी बेल्ट शुष्क हो रही है यानी सूख रही है। इसके कारण बेल्ट फिसलने लगती है। जाहिर सी बात है दोस्तों, जब ज़्यादा कोई चीज़ सूख जाएगी तो वह फिसलने लगेगी। बेल्ट की फिसलन रोकने के लिए इसके भीतरी पृष्ठ पर निम्न में से किस पदार्थ का उपयोग किया जाता है? तो दोस्तों आप सभी अगर गांव से बिलोंग करते हो या आपने चक्की देखी हो तो वहाँ पर बड़ा पट्टा चलता है। दोस्तों कई बार वह पट्टा भी हमारा यानी बेल्ट जो होती है फ्लैट बेल्ट वह फिसलने लगती है। इसके लिए क्या होता है देसी जुगाड़ कि हम उसके ऊपर गुड़ डाल देते हैं, वह वहाँ पे चिपकने का काम करता है। लेकिन दोस्तों ऑप्शन के हिसाब से अगर हम बात करेंगे तो यहाँ पर गुड़ तो मिलेगा नहीं, यहाँ पर दोस्तों जो भी चीज़ है वह स्टैंडर्ड होगी। तो वहाँ पर जो हम यूज़ करेंगे वह करेंगे टैलो या पावर्ड रेजिन। जो हमारी रेजिन होती है और जो टैलो होता है यह हम यहाँ पर यूज़ करेंगे। टैलो पाउडर आता है दोस्तों हमारा, ये एक तरीके से यूँ कह लीजिए कि उस गुड़ के समान ही कार्य करता है। तो यहाँ पर हमारा ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, उच्च गति वाले क्षीण चक्र में किस प्रकार के बॉन्ड का उपयोग किया जाता है? तो दोस्तों जो भी हमारे हाई स्पीड पर जो हमारे ग्राइंडिंग व्हील घूमते हैं वहाँ पर हम रेजिनॉइड बॉन्ड का इस्तेमाल करते हैं, जिसको कि अगर हम अल्फ़ाबेट की बात करें तो बी फॉर बॉल, बी से हम इसको इंगित करते हैं। अक्सर ये क्वेश्चन भी दोस्तों बन जाता है। अगला क्वेश्चन है, आंतरिक थ्रेडों की जांच के लिए किस प्रकार के गेज का उपयोग करेंगे? तो दोस्तों इंटरनल थ्रेड है, इंटरनल जो भी हमारी चीज़ होंगी, जो भी हमारी जॉब होगी, उसके लिए हम दोस्तों यूज़ करेंगे प्लग। और यहाँ पर आप ऑप्शन में देख रहे होंगे स्क्रू थ्रेड प्लग गेज। तो यहाँ पर अंदरूनी जो हमारी जॉब है उसकी अंदरूनी थ्रेड चेक करनी है, तो हमारा स्क्रू थ्रेड प्लग गेज हो जाएगा आंसर। अगला क्वेश्चन है, हीट ट्रीटमेंट प्रोसेस में नॉर्मलाइजिंग, सामान्यकरण या जो भी है का जो विधि होती हैं वे की जाती हैं, क्यों क्यों की जाती हैं, यहाँ पर ये पूछा गया है। तो दोस्तों जो हमारे ग्रेन साइज होते हैं, स्टील के कह लीजिए, मेटल के कह लीजिए, उनको दोस्तों फिनिश करने के लिए, उनको रिफाइन करने के लिए हम जो हीट ट्रीटमेंट की प्रोसेस होती है नॉर्मलाइजिंग, सामान्यकरण, वह करते हैं। तो यहाँ पर हमारा ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, ठोस विलयन बनाने के लिए कार्बन का लोहे में घुलना कहलाता है। तो दोस्तों यह कहलाता है हमारा फेराइट। दोस्तों इसके तीन तरीके के क्वेश्चन बनते हैं, मैं तीनों आपको बताऊंगा। एक तो हो गया ये ठोस विलयन बनने के लिए कार्बन का लोहे में घुलना कहलाता है फेराइट। लेकिन अगर मैं बोले हीट ट्रीटमेंट के दौरान ये वाली प्रोसेस हो रही है, कार्बन और लोहा आपस में घुल रहा है, तो वह कहलाएगा हमारा ऑस्टेनाइट। और एक और सेम क्वेश्चन आता है कि कार्बन और लोहे का मिश्रण, आयरन, वो कार्बन और आयरन का हमारा मिश्रण कहलाता है स्टील। तो ये तीन क्वेश्चन बनते हैं इसी एक क्वेश्चन से, तो आप इनको याद रखिए। नॉर्मली अगर पूछेगा ठोस विलयन बन बनाने के लिए कार्बन का लोहे में घुलना कहलाता है फेराइट। हीट ट्रीटमेंट के दौरान अगर ये प्रक्रिया हो रही है तो कहलाएगा ऑस्टेनाइट। अगर नॉर्मली पूछा जा रहा है कि कार्बन और लोहे का मिश्रण कहलाएगा स्टील। तो ये तीनों क्वेश्चन आपको क्लियर हो गए। अगला क्वेश्चन है, छिद्र की टेप द्वारा थ्रेडिंग करने के बाद ऐसा पाया गया कि थ्रेड का क्रेस्ट, धागे का सिरा पूर्ण रूप से निर्मित नहीं हुआ। इस त्रुटि के लिए निम्न में से कौन सा कारण हो सकता है? तो दोस्तों क्रेस्ट आप सभी जानते हैं कि थ्रेड का ऊपरी वाला हिस्सा जहां पर दो फ्लैंक आपस में मिलती हैं वह क्रेस्ट कहलाता है। और यहाँ पर दोस्तों क्वेश्चन के हिसाब से हमारा क्रेस्ट टूटा हुआ बन रहा है या फिर पूरा नहीं बन रहा है। तो इसका कारण क्या होगा दोस्तों कि जो हमारा होल है वह बड़ा हो चुका है, जो हम टैप चला रहे हैं उसके हिसाब से हमारा होल बड़ा है, जिससे कि वह पूरी कटिंग नहीं कर पा रहा है। तो यहाँ पर हमारा ऑप्शन हो जाएगा कौन सा correct, option D correct. Hole size, छिद्र का आकार टैप ड्रिल के आकार से थोड़ा बड़ा होना। अगला क्वेश्चन है, एक जब शाफ्ट को खाली स्थान हो तब शाफ्ट को जोड़ने के लिए कपलिंग का प्रयोग किया जाता है। तो दोस्तों इंग्लिश में पढ़ते हैं, coupling are use to connect the shaft when the shaft are. तो दोस्तों जब हमारी शाफ्ट को बार बार खोलना होगा या थोड़ी सी हमारी शाफ्ट मिसअलाइनमेंट होगी ऑप्शन के हिसाब से, तब हम कपलिंग का इस्तेमाल करेंगे। कपलिंग का अक्सर दोस्तों हम इस्तेमाल जो भी पाइप को हमें कई बार खोलना होता है, जो बड़े पाइप होते हैं घर में, जो नॉर्मली जो छोटे उसमें होते हैं पाइप यूज़, उनके लिए हम यूनियन का इस्तेमाल कर लेते हैं। लेकिन जो दोस्तों बड़े पाइप होते हैं और बढ़िया मजबूत जोड़ चाहिए होता है, वहाँ पर हम कपलिंग का यूज़ करते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों बताया गया है कि कपलिंग का इस्तेमाल कब करना है। तो जब जब हमें बार-बार किसी भी पाइप को डिसएंगेज करना है तथा जो भी हमारी अलाइनमेंट है वो थोड़ी सी मिस हो गई है, उसको ठीक करना है, तो हम कपलिंग का प्रयोग करेंगे। अगला क्वेश्चन है, ड्रिल किए हुए छिद्र को बड़ा करने के लिए जिस औजार का प्रयोग किया जाता है उसका नाम बताना है दोस्तों। तो ड्रिलिंग के बाद जब भी हमें कोई भी होल बड़ा करना होता है तो दोस्तों हम करते हैं बोरिंग टूल, बोरिंग करते हैं। और बोरिंग किससे होगा? बोरिंग टूल द्वारा। तो हमारा ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, गैस कटिंग के दौरान नोजल बताना दोस्तों कि कितनी दूर रखी जाती है जॉब से। तो दोस्तों जॉब से हमारी जो नोजल होती है वह पाँच से छः एम एम दूर रखी जाती है। लेकिन दोस्तों यहाँ पर एक दूसरा क्वेश्चन बन सकता है कि जो आपको उसके अंदर एक नीला, जब हम गैस कटिंग करते हैं तो अंदर एक कोन नुमा जो आग अग्नि जलती है उसमें एक कोन बनता हुआ दिखाई देता है जो नीले कलर का होता है, उसकी दूरी दोस्तों कितनी होनी चाहिए जॉब से? उसकी दूरी होनी चाहिए दोस्तों दो एम एम। लेकिन यहाँ पर हमारे से बात की गई है नोजल की, तो नोजल की दूरी होगी पाँच से छः एम एम। लेकिन अगर अंदरूनी कोन की बात करें, ज्वाला के अंदरूनी कोन की बात करें, तो वह दूरी होगी हमारी दो एम एम। तो यहाँ पर दो क्वेश्चन आपके क्लियर हो गए। अगला क्वेश्चन है, वर्नियर कैलिपर की डेप्थ बार के साथ संलग्न होती है, यानी जुड़ी होती है, अटैच्ड होती है। तो अटैच्ड दोस्तों होती है ये मूवेबल जॉ से। अगर मूवेबल जॉ ऑप्शन में नहीं है तो आप इसके लिए कह सकते हैं वर्नियर स्केल वाला जो पोर्शन होता है उसके साथ जुड़ी होती है। लेकिन यहाँ पर हमारा मूवेबल जॉ दिया हुआ है ऑप्शन डी, तो वह करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, लेथ का हेड स्टॉक खाली स्थान में स्थित होता है। तो दोस्तों लेथ पे जो हेड स्टॉक होता है वह कहाँ होता है? अक्सर दोस्तों ये कंफ्यूजन हो जाती है, लेकिन दोस्तों हमको खुद को खुद को आधार मानते हुए इन प्रश्नों का जवाब देना है। तो लेथ हमारा जो बेड होगा वह हमारे सामने होगा, लेकिन हमारे सामने से हेड स्टॉक किस तरफ होगा? अगर हम लेथ की तरफ मुंह करके खड़े हैं हमारे लेफ्ट हैंड पे, तो आंसर भी हमारा वही होगा, जो लेथ का बेड है उसके लेफ्ट हैंड पर ही हमारा हेड स्टॉक होगा। अक्सर ये क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं और फिर हम लेथ को ही आधार मानकर इन क्वेश्चनों के आंसर दे देते हैं जो कि गलत हो जाते हैं। अगर लेथ को आधार मानकर आप इसको इसका आंसर देंगे तो दोस्तों आपका हेड स्टॉक राइट तरफ दिखाई देगा, लेकिन आपको खुद को खुद आप ये समझिए कि आप लेथ मशीन के सामने खड़े हैं, जैसे कि हमारा एक कारीगर खड़ा होता है, टर्नर खड़ा होता है, तो वहाँ से आप देखेंगे कि आपके उल्टी तरफ ही हेड स्टॉक है, तो यही हमारा आंसर होगा।
अगला क्वेश्चन है, ब्रोचिंग बर्मा द्वारा छेद करना है वह प्रक्रिया जिसमें, तो दोस्तों ब्रोचिंग हमारी क्या होती है कि कोई होल कर लिया जाता है छोटा सा, उसके अंदर से टूल को पुश या पुल करके एक जो भी शेप होती है हमारी होल की वह दी जाती है। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों पूछा गया है कि वह प्रक्रिया जिसमें एक उपकरण को छिद्र या सतह के माध्यम से पुल या पुश किया जाता है, या जो उपकरण दोस्तों टूल को छिद्र के माध्यम से, तो दोस्तों जो हमारा छेद पहले से किया हुआ रहता है उसके अंदर हम टूल को डालेंगे और फिर इतनी या यूँ कह लीजिए एक प्रेशर के हिसाब से टूल को उसमें से खींचेंगे, तो धीरे धीरे हमारी जो जॉब है वह कटती जाएगी और जो भी हमारा पहले से निर्धारित होल है वह उसका आकार बन जाएगा। अगला क्वेश्चन है, मानक मीट्रिक सेल्फ होल्डिंग टेपर का टेपर अनुपात बताना है। तो दोस्तों जो हमारा मा, मानक जो हमारा स्टैंडर्ड जो सेल्फ होल्डिंग टेपर है वह है एक अनुपात बीस। दोस्तों इसमें दो टेपर आते हैं, एक मीट्रिक टेपर और एक आता है मोर्स टेपर। मीट्रिक टेपर दोस्तों होता है हमारा एक अनुपात बीस और जो मोर्स टेपर होता है वो दोस्तों होता है हमारा एक अनुपात उन्नीस दशमलव जीरो जीरो नाइन से बीस दशमलव कुछ के लगभग होता है। अगर मीट्रिक वाले की बात यहाँ पर पूछी गई है तो ये एग्जैक्ट हमारा होता है एक दशमलव बीस, वो एक अनुपात बीस, सॉरी दोस्तों मैं दशमलव बोल गया। अगला क्वेश्चन है, फोर्ज में हुड, जो हमारी फोर्ज होती है उसमें हुड या ढक्कन का कार्य क्या होता है? तो दोस्तों जो हमारी फर्नेस से आप समझ सकते हैं कि जो हमारी खुली वाली जो भट्टियाँ होती है, फोर्ज होती हैं, इसमें ऊपर चिमनी लगी होती है जिसको हुड नाम दिया गया है। तो इसका काम क्या होता है दोस्तों, जो धुआं होता है उन धुएं को आपने देखा होगा ऊपर जाके धुआं इकट्ठा हो जाता है और इसमें जो चिमनी लगी होती है उससे निकलता रहता है। तो इसका कार्य दोस्तों इतना ही होता है कि धुआं व धूल को बाहर करना, इसलिए हुड लगाया जाता है। अगला क्वेश्चन है, सोल्डर में फ्लक्स का कार्य क्या होता है? तो सोल्डर में दोस्तों फ्लक्स का कार्य होता है कि जो भी हमारा टांका कह लीजिए या फिर जोड़ कह लीजिए उसको ऑक्सीडाइज ना होने देना। वैसे एक आवरण बना लेता है ये, जिससे हमारा जो जोड़ है वह ऑक्सीडाइज नहीं होता है। और इससे दोस्तों इसका इस्तेमाल करने से हमारी रस्ट भी नहीं आती है जोड़ के ऊपर। और इससे क्या होता है दोस्तों हमारा कि जो हमारा मोल्टन मेटल होता है उसको बहने में आसानी होती है। या ध्यान रखिए दोस्तों, बहने में ये तरल बनाने का कार्य नहीं करता। इसके दो क्वेश्चन बनते हैं कि क्या जो हमारा फ्लक्स है वह मोल्टन मेटल को तरल बनाता है, लेकिन दोस्तों इसका आंसर है नहीं, तरल नहीं बनाता है, ये बहने में मदद करता है।
जहाँ जहाँ पर हमारा फ्लक्स लगा होगा वहाँ वहाँ पर हमारी जो मोल्टन मेटल है वह आसानी से बैठ जाएगा। तो इसका ऑप्शन हमारा उपरोक्त सभी हो जाएगा सही, क्योंकि देखिए दोस्तों हमारा पहला ऑप्शन है सोल्डर सतह से ऑक्साइड को हटाना, दूसरा ऑप्शन है संक्षारण रोकना, तीसरा ऑप्शन है गीली सतह को प्रोन्नत करना यानी प्रमोट करना। वहाँ पर जहाँ पे भी फ्लक्स के द्वारा गीली सतह है वहाँ पर हमारा सोल्डर आसानी से बैठ जाता है। तो ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है चिन्ह चिन्हीकरण उद्देश्यों के लिए प्रयुक्त होने वाले इंजीनियर के हथौड़े का भार होता है। तो दोस्तों इंग्लिश पढ़ते हैं, the weight of an engineer's hammer use for marking purpose. तो दोस्तों वैसे तो मार्किंग पर्पस के लिए हमारा जो हैमर होता है वह 200 ग्राम का यूज़ करते हैं हम, लेकिन दोस्तों ऑप्शन में आप देख रहे होंगे 200 ग्राम नहीं है। लेकिन अगर ऐसा हो तो जो हमारी सबसे नज़दीक वाली वैल्यू है हम वही आंसर लगाएंगे। तो यहाँ पर हमारी है 250 जो ग्राम दे रखा है, ये हमारा 200 ग्राम के सबसे नज़दीक है और ऑप्शन को देखते हुए, तो यहाँ पर हमारा आंसर सही हो जाएगा 250 ग्राम। अगला क्वेश्चन है, पतली ट्यूबिंग की कटिंग के लिए सर्वाधिक उपयुक्त हेक्सा ब्लेड होती है। तो दोस्तों जो पतली ट्यूब होंगी उनकी वॉल थिकनेस बहुत कम होगी। इसके लिए हम क्या करेंगे कि हम ऐसा ब्लेड लेंगे जिसकी पिच कम हो। पिच किसकी कम होगी दोस्तों, पॉइंट एट एम एम वाली पिच जो होगी ब्लेड की, वह हम यहाँ पर इस्तेमाल करेंगे। तो हमारा ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा, पॉइंट एट एम एम। अगला क्वेश्चन है, लिमिटों तथा फिटो की भारतीय मानक प्रणाली के अनुसार मूलभूत सहायता के 18 ग्रेड हैं। मूलभूत सहायता के ग्रेडों की परास क्या है, यानी जो रेंज है वह क्या है। वैसे तो इन्होंने दोस्तों क्वेश्चन में कई सारी चीज़ें खुद से ही बता दी कि 18 ग्रेड होती हैं भारतीय जो मानक मूल प्रणाली है, तो वह हमें बताना है कि जो रेंज है वह किससे किस तक है। तो हमारी दोस्तों ये रेंज होती है I T zero one से I T zero सोलह तक। आप जब इसको जोड़ेंगे तो ये 18 पहुंच जाएगा, तो हमारा आंसर यहाँ पर सी करेक्ट हो जाएगा, I T zero one से I T zero I T सोलह तक। अगला क्वेश्चन है, अक्षर ड्रिल साइज में सबसे बड़ा ड्रिल साइज के बराबर होता है। तो दोस्तों जो हमारा सबसे बड़ा साइज होता है अक्षर ड्रिल में वह होता है हमारा 10.49। अगर दोस्तों सबसे छोटे की बात करें हम तो आप देख रहे होंगे स्क्रीन पर, यहाँ पर देखिए दोस्तों ए से जेड तक का जो हमारे लेटर साइज होते हैं वह दिखाए गए हैं। फिर दोस्तों जो लेटर सबसे स्मॉलेस्ट है यानी ए वाला जो लेटर है वह होता है हमारा 5.944 एम एम और जो जेड वाला होता है वह होता है हमारा 10.49 एम एम।
तो दोस्तों हमारा यहाँ पर पूछा सबसे बड़ा, तो आपका सबसे बड़ा ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा 10.49। अगला क्वेश्चन है, राउंड बार ड्रिलिंग को ज्ञात करने तथा पकड़ने के लिए सर्वश्रेष्ठ यंत्र का चयन कीजिए। तो दोस्तों जो हमारी राउंड बार होती है, किसी भी मशीन पर मशीनिंग करनी हो या फिर इनकी मार्किंग करनी हो, तो इनके लिए दोस्तों एक जो सबसे सटीक जो टूल बना है वह है हमारा बी ब्लॉक। तो यहाँ पर हमारा ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा, बी ब्लॉक। अगला क्वेश्चन है, और जो कि दोस्तों लास्ट क्वेश्चन है इस वीडियो का, स्पिंडल के प्रत्येक परिक्रमण पर ड्रिल द्वारा जॉब के भीतर प्रविष्ट होने की दूरी कहलाती है। तो दोस्तों जो भी हमारा जब एक ड्रिल किसी जॉब के ऊपर एक चक्कर में जितना अंदर घुसता है वह हमारा कहलाता है ड्रिल की फीड, यानी वह कितना अंदर घुसा, कितनी उसने कटाई की, यह हमारी फीड कहलाती है। तो हमारा ऑप्शन यहाँ पर ए करेक्ट हो जाएगा, फीड ऑफ ए ड्रिल। तो दोस्तों ये थे हमारे 75 क्वेश्चन जो कि फिटर में 2016 के पेपर में आए थे। दोस्तों कुछ इसी तरीके के क्वेश्चन आपको अक्टूबर की जो परीक्षा आपकी होने वाली है, जो कि अभी तो लगभग तय लग रही है, और अगर सब कुछ ठीक रहा तो अक्टूबर में आपके पेपर ज़रूर होंगे, तो उसमें आपको कुछ इसी तरीके के क्वेश्चन देखने को ज़रूर मिलेंगे। तो दोस्तों अगर आपको अच्छी लगी हो वीडियो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और लाइक भी कीजिए। दोस्तों इसके बाद हम करेंगे टर्नर का पेपर सॉल्व। तो thank you दोस्तों, बने रहे हमारे साथ, धन्यवाद।